Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, army public school में 8000 टोटल वैकेंसीज आउट हुई हैं, notification out हुआ है, जहां पर pgt, tgt, prt पदों पर भर्ती की जाएगी। एक और ज़रूरी बात कि यहाँ पर सी टेट एंड टेट जिन्होंने नहीं किया है वो भी एलिजिबल रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर रिक्वायर्ड नहीं है, ज़रूरी नहीं है C TET and TET. All India vacancy, आप ऑल इंडिया से इसमें आवेदन कर सकते हैं और एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट है 1 अक्टूबर। आज से एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट रहेगी 20 अक्टूबर 2020। तो अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहां से आप चेक कर लीजिएगा या फिर आप ऑफिशियल साइट से भी इसको चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आ गए हैं। There are one hundred seven, one hundred thirty seven army public school. So यहाँ पर जो टोटल वैकेंसीज निकली हैं, अगर हम स्कूल में देखें तो ऑल इंडिया में एक सौ सैंतीस army public school है जहाँ पर ये भर्ती की जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर, अ, जो टोटल वैकेंसीज आप देख रहे हैं, टोटल वैकेंसीज 8000 के ऑल, अ, ये अप्रोक्सीमेट है 8000, सो 8000 तक है और ये रेगुलर भी हो सकती है एंड कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी हो सकती हैं। इसके लिए जो सिलेक्शन प्रोसीजर है 3 स्टेप में है। स्क्रीनिंग एग्जाम होगा पहले आपका, जिसकी डेट है 21 से 22 नवंबर 2020। 21 से 22 नवंबर 2020 तक आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, जिसके लिए आपको जो एडमिट कार्ड है वो अभी डेट नहीं आई है, 4 नवंबर इसकी बताई जा रही है, लेकिन जैसे भी आती है आप अपडेट चेक करते रहेगा। सेकेंड स्टेज रहेगा इंटरव्यू का एंड थर्ड स्टेज में आपका teaching skill and computer proficiency test होगा। ठीक है, अब यहाँ पर stage 2 and 3 will be held in tandem under the aegis of board of administration at headquarters command school management. ठीक है, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट की आप ये देख रहे हैं, to qualify for interview and evaluation of teaching skill the candidate should have pass the online screening test. This has been scheduled on 21 से 22 नवंबर, 21 एंड 22 नवंबर को ये रखा जाएगा। और कैटेगरीज ऑफ टीचर्स की है pgt, tgt एंड prt। ये टीचर्स, अ, की भर्ती की जा रही है, pgt, tgt एंड prt। अब यहाँ पर हम देख क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड रहेगी, तो pgt के लिए यहाँ पर post graduation in the subject concern, post graduation होना चाहिए मिनिमम 50% मार्क्स के साथ और बीएड होना चाहिए 50% मार्क्स के साथ। tgt के लिए आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए विद द सब्जेक्ट कंसर्न 50% के साथ और साथ में बीएड। prt के लिए आपके पास होना चाहिए ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ और फिर आपका, अ, इसमें बीएड होना चाहिए या फिर आपका 2 इयर्स का डिप्लोमा हो 50% मार्क्स के साथ, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। एज लिमिट देखें तो यहाँ पर फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेश कैंडिडेट के लिए 40 इयर्स रखी गई है यहाँ पर एज लिमिट। ओके, And less than five year experience and experience जो कैंडिडेट रहेंगे उनके लिए fifty seven below fifty seven age limit रखी गई है। ठीक है, teaching experience is the last ten years. So ये यहाँ पर एज है और एक अप्रैल 2021 के बेस पर ये देखी जाएगी। सो फ्रेश कैंडिडेट यानी कि less than five year experience जो है उनके लिए 40 ईयर्स रखी गई है। ये आप ही देख रहे हैं सेकंड में जो सी दिया गया है, C TET and TET is not mandatory for appearing the online screening test. तो आपके लिए ये यहाँ पर जरूरी नहीं है सी टेट या टेट। ठीक है, अब यहाँ पर डेट हो गई, साथ में यहाँ पर दिया गया है जैसे कि pgt tgt के लिए आप देते हैं तो दो पेपर होंगे, पार्ट ए पार्ट बी, जिसमें आपके general awareness, mental ability, English comprehension, educational concept and methodology, ये आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे जो 90 मार्क्स का होगा, 180 मिनट की टाइमिंग दी जाएगी पार्ट ए और पार्ट बी के लिए, स्पेसिफिक टू सब्जेक्ट्स। ठीक है, अब यहाँ पर आप डिटेल भी देख लेंगे किस तरह से दिया जाएगा। और पीआरटी के लिए एक पेपर होगा जिसमें general awareness, mental ability, English comprehension, educational concepts लिए जाएंगे, इसमें 90 क्वेश्चन होंगे एंड uh, 90 मिनट की, सॉरी 90 मार्क्स का रहेगा और 90 मिनट की यहाँ पर टाइमिंग दी जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर score will be normalised to 100। So यहाँ पर आप चेक कर लीजिएगा और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रहेगी वन फोर्थ मार्क। आप ये सेकंड पॉइंट देखेंगे, इसमें नेगेटिव मार्किंग भी आपकी रहने वाली है। एग्जामिनेशन फीस देखें तो यहाँ पर एग्जामिनेशन फीस 500 है, non refundable, non refundable 500 rupees यहाँ पर एप्लीकेशन फीस रखी गई है। ठीक है, अब हम देखते हैं, एक मिनट, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट है वो एक अक्टूबर है और इसकी जो टाइमिंग है सुबह 10 बजे से स्टार्ट हो चुके हैं और एक अक्टूबर दो हज़ार, सॉरी, बीस अक्टूबर 2020 तक आप शाम को 5 बजे तक इसमें आवेदन कर सकते हैं। एग्जाम सेंटर्स कहाँ रहेंगे तो इसका आपको नीचे लिस्ट दिया गया है, वहाँ पर देख सकते हैं। एडमिट कार्ड्स के बारे में अपडेट कर दिया जाएगा। एग्जाम रिजल्ट की भी जो टेंटेटिव डेट है वो यहाँ पर बता दी गई है। ओके, सो रजिस्ट्रेशन डेट आप यहाँ पर सारी देख रहे हैं, एक अक्टूबर से स्टार्ट होगा। एडमिट कार्ड के लिए 4 नवंबर है, टेंटेटिव है अभी। एग्जाम डेट इक्कीस से 22 नवंबर रखी गई है और रिजल्ट आपका 2 दिसंबर 2020 को डिक्लेयर किया जाएगा। अब यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं जो आप एक बार ज़रूर आवेदन करने से पहले चेक कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम देखेंगे स्कूल नेम दिए गए हैं, टोटल कितने स्कूल हैं, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था 137 टोटल स्कूल हैं जहाँ पर आपके लिए पोस्टिंग दी जाएगी। एंड यहाँ पर आप डिटेल डिटेल में देखेंगे कि यहाँ पर किस तरह से पूरा प्रोसेस दिया गया है बीएड में या जो भी सब्जेक्ट्स हैं किस किस सब्जेक्ट के लिए वैकेंसीज निकली गई है, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं pgt, tgt, पीआरटी के लिए। अब यहाँ पर आप ये देखेंगे एग्जाम सेंटर्स कहाँ कहाँ पर रहेंगे, तो 74 टोटल एग्जाम सेंटर्स हैं ऑल इंडिया में। ठीक है, अगरतला, आगरा, अहमदाबाद, अजमेर, अलवर, अम्बाला, ये पूरे स्टेप बाय स्टेप आप देख लेंगे। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं सभी स्टेट्स में स्टेट में जो सेंटर्स हैं वो रखे गए हैं। जैसे एमपी में इंदौर है, जबलपुर है एंड जयपुर है, राजस्थान में हैदराबाद है। आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंगली देख लीजिएगा। ओके, सो ये वैकेंसीज आई हुई है। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये परमानेंट या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस हो सकती है। इसके बारे में आपको बाद में इन्फॉर्म किया जाएगा। तो अगर परमानेंट होती है तो ये बहुत अच्छा मौका है आपके लिए, आप इसमें आवेदन कीजिए। अगर आपके वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कर लीजिएगा। Thank you.